प्रभाद, पिछली कक्षा में हमने भाग्य के भरो से पाठ दो की चर्चा की थी, आज हम इसी पाठ के प्रश्नोत्रों की चर्चा करेंगे मौखिक, निमलिखित प्रश्नों के उत्तर दें, तीनों मचलियों के नाम क्या थें? तीनों मचलियों के नाम हीरा, पारो, सुनीधी थें दूसरा प्रश्न, मचुवारे प्रसन क्यूं हुए? नदी में मचलियों की अधिक संख्या देखकर मचुवारे प्रसन हो गए तीसरा प्रश्न, पारों ने सबसे अधिक प्रबल किसे माना? उत्तर, पारों ने सबसे अधिक प्रबल भाग्य को माना? चौथा प्रश्न, पारों मचली किस में फस गई? उत्तर, पारों मचली जाल में फस गई? लिखित, लगु उत्तर ये प्रश्न, तीन मचलियां नदी में कैसे रहती थी? तीनों मचलियां नदी में बड़े प्रेम से मिल जुल कर रहती थी? दूसरा प्रश्न, मचलियों ने समस्या सुलजाने के लिए क्या किया? उत्तर, मचलियों ने समस्या सुलजाने के लिए एक सभा का आयोजन किया? तीसरा प्रश्न, जाल में फसने के बाद पारो मचली ने क्या सोचा? उत्तर, जाल में फसने के बाद पारो मचली ने सोचा कि जाल में फस जाना ही उसके भाग्य में लिखा है धन्यवाद